तोरल की एंट्री ने रावल हाउस में काफी कुछ बदल कर रग दिया है नंदिनी और दर्श के जहन में एक एक करके कई सवाल पैदा हो रहे हैं कि आखिर तोरल रावल हाउस से कैसे कनेक्टिड है क्या रिष्टा है उसका राजवी और उसके पती से वेल यहां पर अब एक के बाद एक खुला से नंदिनी के खुश उड़ा देंगे स्टापलस के मोस्ट पॉपिलर सीरियल आपकी नजरों ने समझा में आप देख रहे हैं कि तोरल के आज जाने के बाद राजवी बहुत डिस्टरब हो गई है वचारती है कि तोरल का सच दर्श और नंदिनी के सामने ना आए और अब इसकी बड़ी वजह नंदिनी को पता चलने वाली है सबसे पहले तो उसे तोरल की असलियत पता चलेगी कि वो पागल होने का महस नाटक कर रही है असल में वो पागल नहीं है तोरली खास मकसद से रावल हाउस आई है और ये मकसद है राजवी को बरबाद करना सालों पहले जो कुछ भी राजवी और तोरल के बीच हुआ उसका बद्ला लेना है तोरल को और इसी लिए वो आई है इतने सालों के बाद राजवी की जिंदगी में वापस राजवी के पती की पहली पत्नी है तोरल ये बात अब बहुत जल्द खुलेगी और दर्श की असली मा है इस रास का खुलासा सब के होश उड़ा देगा इस प्रेशली दर्श के फिलाल दर्श को ये बात पता नहीं चलने पार वाली क्योंकि सबसे पहले अगर इस बारे में कोई जाने का तो वो है नंदनी नंदनी को पता चलेगा कि तोरल इस बात का फायदा उठा कर राजनी और दर्श को एक दूसरे से अलग करना चाहती है और सालों पुराना बदला लेना चाहती है लेकिन नंदनी के रहते तोरल ऐसा कुछ करने ही पाएगी क्योंकि वक्त वक्त पर नंदनी तोरल को मूट और जवाब देती हुई आएगी नजर वहीं नंदनी राजनी से कैस सवाल करेगी कि आखर आपके और तोरल के बीच ऐसा क्या है जिसे आप नहीं बताना चाहती क्यों आप इतना डर रही है तो इंतजार रहेगा सेरियल आपकी नजरों ने समझा में आने वाले इन सभी हाई वोल्टेज ड्रामों को देखने का तोरल की असलियत का खलासा उसकी असलित पहचान का खलासा कौन सा नया तूफान लाने वाला है रावल हाउस में जानने के लिए थोड़ा सा इंतजार बाती है